इस ब्लॉक में आप लोगों से दो ट्रीक्स शेर कर रहा हूं पहला जो ट्रीक है यह जो सिंच फोर्ड देख रहे हैं इसको कैसे साफ करें क्या होता है कि बार बार हमारे हाथ से बार बार जो सुच हम यूज करते हैं सबसे जाना वो बहुत गंदी हो जाती है कि अपको sudah to रहएक है आप लोगों को बचा हुआ है कि यह दौनों ट्रीक्स आप लोगों के इस वीडियो में शेर करने वाला हूं ओ जो नय है हमारे channel उनसे जानल को सब्स्राइब कर करते हैं और bell icon को प्रेस कर तो आउप कर्या बत्रीक्स है यह चलते हैं सबसे पहले पहला ट्रिक्स आप तो उससे शेर कर रहा हूं कि अपने स्विच को कैसे साथ करें उसके लिए मैं तीन चीज ले रहा हूं पहला यह देखिए यह नैल पॉलिस और दूसरा यह सिंपल कॉल गेट और तीसरा यह कॉटन बस यही तीन चीज बैसे तो कि यह दो चीज में साफ हो जाएगा लेकिन क्या होता है कि बहुत ही ज्यादा गंदा होता है तब जाके यह कॉल्गेट भी इस्तिमाल करते हैं उस जित्ती दाग को हटाने के लिए तो फिलहाल में यह तीन चीजों से आपनी स्विच बोर्ड को साफ करने वाला हूं और बि जाएगे अच्छी तरह पूरा यह बिग गया और फिर जो है थोड़ा साइस पेस्ट को ऐसे कर दिया है थीक है अब आइए स्विच से तरह पर तो यह है वैसे हमारा जादा गंदा नहीं होता है क्योंकि मैं रागुलर बेसिस पे साफ करता रहता हूं अब क्या है हलके हलके इस पे लगाना शुरू कर दें सबसे पर उपर के हिसे में अच्छाए इस चीज को थोड़ा सा ध्यान पर रख के करना है क्योंकि यह अलेक्रिक बोर्ड है बहुत जादा इसमें लिक्विड अगर हो तो थोड़ा सा वाइट पॉटन और बढ़ा ले यह देखें यह सुच में इस तरह है अब यह साफ होने वाला है अब यह देखें इसको भी साफ करने वाला हूं यह भी गंदा है हुआ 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 है सुखा कोटन लेकर उपर से इसको अच्छे से साफ कर देंगे यह देखें पूरी चमक हो गई है इसे चमक गई कि सारे साफ हो गई है यह थोड़ा सा चमक रहा है इसको भी साफ कर दो यह देखें यह भी यह भी साफ हो गया पूरी अच्छी तरह से और बड़ी सिंपल से साफ हो जाता है आपको खो तो यह खूता है कि बिल्कुल नहीं होता है कि कब खतम हो जाए और हमारे पास स्पेर को इस लेंडर ना अओ तब बड़ी मुस्कुल हो जाती है और पर कोई अभी Bu 2018 जैम से पहले Buking करा के और fascinating प्रिशाने की चलते हैं कि सिलेंटर को कैसे हम चbraff करें कि इसमें ग्यास कित्ना बचा होगा है सबसे पहले कपड़ा लेंगे कि कपड़े को मैंने गिला कर दिया है बड़ा सिंपल ट्रेक्स है बहुत ही आसान ट्रेक्स है कपड़े को मैंने गिला कर दिया है अब रसे मैं बता दू यह मेरा सिलेंडर जो है बिल्कुल फूल है स्पेर के लिए है तो यह पुरा बरा हुआ है मतलब मेरे हिसाब सब उसने क्या दिया है अभी पता चल जाएगा यह देखिए सबसे परे कपले गिला करके यह हूं साफ कपले को जो है ऐसे गिला कर देंगे स्लेंडर और थोड़ी देर थोड़ी देर छोड़ देंगे गिला कर दिया मैंने जहां स्लेंडर जहां तक खाली होगा वहां तक यह सुखना शुरू हो जाएगा यह देखिए उपर का हिस्सा शुरू हो गया है सुखना क्योंकि उपर ओलड़ी खाली है और नीचे जो है वो गिला है एक्चुली लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है तो माफी चाता हूं मैं क्योंकि लाइट गर पे जो है वो नहीं आ रही है तो इसलिए पूरी जो है फोकस नहीं हो पा रही है देखिए यह उपर के हिस्सा सूख गया है तो यानि यहां यहां आल्रेडी खाली रहता है यहां तक हिस्सा जो है भी गिला है तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपके सिलेंडर में जो है कितना गयास बचा हुआ है तो आई हो यह दोनों ट्रीक्स आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे और अगर चैनल को आप तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें फिर जल्दी मिलते हैं एक नए ट्रीक के साथ तब तक के लिए अल्ला आफिछ